सीरियल मन अति सुंदर में दिव्यम बात कर रहा होता है कान में ब्लूटूथ लगाकर और पीछे राधिका बेहोश हो जाती है। वह उसे देखकर डर जाता है, पानी डालता है उसके ऊपर, फिर उसे उठाकर बिस्तर पर ले जाता है और कहता है, क्यों बेहोश हो गई? वह बोलती है, खाना नहीं खाया मैंने कल से। तो वह उसे इलेक्ट्रॉल देकर और चला जाता है। फिर पानी आने वाला होता है तो सारे कपड़े उठा लेती है राधिका और अंदर ले जाती है, पूछती है नौकरानी से तो वह बता नहीं पाती। यहाँ दिव्यम एक पेपर को रखता है टेबल पर और फिर कमरे में देखता है तो सारे कपड़े देखकर चिल्लाने लगता है और फिर रूम स्प्रे डालता है, उससे उसे खांसी और छींक आने लगती है। राधिका की सास आती है और चिल्लाती है, कहती है, घर को क्या कबाड़ खाना बना के रखा है, तुम्हारा नहीं हमारा घर है। फिर पिताजी कहते हैं कि क्लाइंट आने वाले हैं, उनके लिए अच्छा सा नाश्ता बना देना। राधिका से पूछते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है? वह मना कर देती है और बोलती है कि आपकी हेल्प करूँ। फिर सुजाता किचन में जाकर एनआरआई क्लाइंट के लिए बनाती है नाश्ता और कहती है राधिका से कि तुम बिल्कुल दूर रहना, तुम्हें इसके पास आने की ज़रूरत नहीं है। जब क्लाइंट्स आ जाते हैं तो नाश्ता देखकर कहते हैं, यह तो हम विदेश में भी खाते हैं, हमें तो देसी खाना खाना था और आपने बनाया नहीं, घर में राशन नहीं होता तो वह मंगवाने के लिए परेशान होती है। यहाँ राधिका कहती है, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। फिर वह पकौड़े बनाने लगती है। ताऊजी आते हैं तो पकौड़े उन्हें खिलाती है और पूछती है कैसे हैं। तब तक राशन आ जाता है। वह बोलती है कि पकौड़े तो बहुत अच्छे हैं, पता नहीं कैसे बनाए इसने, और फिर क्लाइंट्स को जाकर दे देती है। क्लाइंट्स पकौड़े खाने लगते हैं और यहाँ ताऊजी भी बड़ी तारीफ़ करते हैं, कहते हैं बचे हुए आलू के छिलकों से बनाए हैं पकौड़े। तो सुजाता सुनकर हैरान हो जाती है और फिर चिल्लाती है कि तुमने उन्हें कचरा खिला दिया, तुम हमारे घर वालों को कचरा खिलाओगी क्या? दिव्यम भी उसे चिल्लाता है और फिर क्लाइंट बुलाते हैं कि यह किसने बनाया है। जब वह उनके पास आती है तो डर जाती है।